अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब करिएगा जादा अच्छी लगे तो शेयर भी करिएगा तो चलिए बनाना स्टाट करते हैं आज हम बनाने जा रहे हैं मिल्क पेड़ा बहुत ही आसानी से बनाएंगे सिर्फ पांच में ये बन करके तयार हो जाता है और खाने में बिल्कुल मार्केट जैसा ये लगता है तो चलिए हम बनाना स्टाट करते हैं तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ले ली हैं कुछ चीजे 1-4 cup milk, दूद, 1-4 cup शक्कर, यह पिसी हुई चीनी है, घर पे ही पीसा है मैंने इसे, और 1 cup milk powder, आप कोई भी milk powder ले सकते हैं, तो यह तीनों चीजे मैंने 1 cup से मेशर करके लिया हैं, यहां पे हम 1 कड़ाई रखेंगे, इसमें हम डालेंगे 1-2 चम्मच गी, गी जैसे ही पिगल जाए हम यहां पे डाल देंगे दूद, milk powder, powder sugar, पिसी हुई चीनी, अब इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, और तब तक पकाएंगे, जब तक यह हमारा milk powder का mixture गाढ़ा नहीं हो जाता, बहुत जादा टाइम नहीं लगेगा, स्रिफ 3-4 मिनिट में यह रेडी हो जाएगा, देखिए, आप देख सकते हैं, कि यह गाढ़ा होने लग गया है, लेकिन इसे अभी हमें और पताना है, गैस की flame को लो रखेंगे, और इसे इसी तरीके से हम चलाते रहेंगे, यह देखिए, बात करते ही करते, यह हमारा जो mixture है, एकदम गाढ़ा हो गया है, यहां पे आप चाहें तो इलाइची का powder भी डाल सकते हैं, पर मुझे यह ऐसे ही पसंद है, milk powder का टेस्ट, तो इसलिए मैं नहीं डाल दई हूँ, देखिए, गाढ़ा हो गया है, बस gas की flame को बंद कर देते हैं, और इसे हम थंडा होने देंगे, मिक्षर को मैंने एक प्लेट में निकाल लि हलका सा जब गरम रहे तभी आपको इसको बनाना स्टार्ट कर देना है, जितना बड़ा आप पेड़ा बनाना चाहते हैं, उतना बड़ा आपको बॉल बनाना होगा, मैं हापे medium size के पेड़े बना रही हूँ, हाथ पे लेंगे थोड़ा सा इस तरीके से गोल करेंगे, आप भी हलका सा गरम है, पूरा थंडा नहीं है, इसके बीच में मैं रख रही हूँ पिस्ता, आप पिस्ता, बादाम, काजू जो आपको पसंद है आप रख सकते हैं, और इसी तरीके से हम बाकी सारे पेड़े बना करके तयार कर लेंगे, ये रेखिए फ्रेंस हमारा milk powder पेड़ बन करके तयार है, और बिल्कुल मार्किट जैसा ही लगता है ये खाने में, हमने इसे घर पे बनाया है, इसलिए पूरी तरीके से प्योर भी है, और बहुत ही आसानी से बन भी गया है, एकदम छोटे से बाउल का मेशरमेंट मैंने लिया था, तो यहां पे मेरे साथ बन करके तयार हुए है, आप अगर जादा बनाना चाहते हैं, तो सारी चीजों को डबल कर सकते हैं, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सुस्क्राइब करिए, थैंक यू, बाइ बाइ